Hi friends, welcome to Alpana's cooking style. आज हम बनाएँगे ऐसे एक रेसिपी जो टीवी के सामने बैठ के चाय के साथ खाने में मज़ा आ जाए। rava potato finger fries, ये बनाना बहुत ही आसान है और किसी भी टाइम पे आप बना सकते हैं। तो आप ये बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे चार आलू लिया बॉईल किया हुआ, एक कप सूजी डेढ़ सौ ग्राम, कुछ धनिया पत्ता और तीन हरी मिर्ची। गैस को ऑन करके एक बर्तन बैठा दिया और उसमें डाल दिया एक कप पानी। जिस कप में मैंने सूजी नाप लिया उसी कप का एक कप पानी डाल दिया और इसमें डाल देंगे आप एक टीस्पून तेल, थोड़ा सा मिला देंगे। पानी बॉईल हो रहा है, आप गैस को हम ऑफ कर दिया और अब डाल देंगे सूजी। सूजी डालने के बाद अच्छे से मिला देंगे और इसे ढककर पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे ताकि सूजी अच्छी तरह फूल जाए। जब तक सूजी फूल जाए तब तक यहाँ पे हम आलू को ग्रेट कर लेते हैं। एक टिप्स को याद रखें, आलू अगर ज़्यादा बॉईल हो जाए तो ग्रेट करने के टाइम वो टूट जाएगा, तो उसी टाइम पे आलू को आप आधा घंटा फ्रिज में रखकर उसे ग्रेट करें। आलू को इस तरह ग्रेट कर लेंगे। सूजी सॉफ्ट हो गया, अब दूसरा बर्तन पे ट्रांसफ़र कर लेते हैं। सूजी गर्म है, अब इस टाइम पे एक चम्मच से इसे दबा दबा कर सॉफ्ट स्मूथ बनाएँगे और इसमें डाल देंगे ग्रेट किया हुआ आलू। अब इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून नमक और काटी हुई हरी मिर्च और धनिया पत्ता और डाल देंगे हाफ टी स्पून काली मिर्ची पाउडर। काली मिर्ची डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट होता है। आप सारे चीज़ों को हाथ से अच्छी तरह मिला लेंगे और एक स्मूथ डो बनाएँगे। यहाँ पर एक बात की ख्याल रखना है, डो में कोई डेला ना रहे, नहीं तो जब आप इसे फिंगर को फ्राई करेंगे तो वो जहाँ से डेला है वहाँ से टूट जाएगा। अब हाथ पे थोड़ा सा तेल लगा के इसकी डो में मिला लेंगे और एक बार थोड़ा गूंद लेंगे इसे। कढ़ाई में मैंने ज़्यादा करके तेल डाल दिया। जब तक तेल गर्म होता है मैं यहाँ पे फिंगर शेप में बना लेती हूँ। मैंने हाथ में थोड़ा सा तेल लगा लिया और ये डो से थोड़ा सा हाथ में लेकर ऐसे दबा कर गोल बनाएंगे और इसे लंबा शेप देंगे। यहाँ पर एक टिप्स को याद रखिए, अगर हम लूज करके फिंगर बनाएंगे तो वो फिंगर फ्राई करने के टाइम टूट जाएगा। मैंने एक बैच में इतना सा ही बनाया, जब तक ये बैच फ्राई होगा तब तक फिर और बना लेंगे। तेल को चेक कर लेते हैं एक बॉल डाल के।
तेल गर्म हो गया, आप बॉल को निकाल लेते हैं। अब इसमें एक एक करके फिंगर डाल देंगे। एक साथ साथ ही सारे फिंगर नहीं डालेंगे, नहीं तो एक दूसरे से चिपक जाएगा। आप इसे फ्राई होने देते हैं और बिल्कुल नहीं हिलाएंगे जब तक तेल के ऊपर ना आ जाए। सारे फिंगर तेल के ऊपर आ गया। अब इसे हम पलट देंगे और पलट पलट के इसे हम ब्राउन कलर होने तक इसे फ्राई करेंगे। जब भी फिंगर हल्का से ब्राउन हो जाए तब हम कंटिन्यू इसे काटसी से ऐसे हिलाते जाएंगे ताकि प्रॉपरली चारों तरफ ब्राउन कलर आ जाए। सारे finger fry हो गया। अब इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये बन गया हमारी कुरमुरे rava potato finger fries. एक तोड़ के दिखा रही हूँ, देखिए अंदर से हल्का जालीदार बना। ये खाने में बहुत ही क्रिस्पी है, टेस्टी है। आप चाय के साथ जम कर खाइए। और ये रेसिपी अच्छा लगे तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक शेयर एंड कमेंट कीजिए। आप सब खुश रहिए, फिर मिलेंगे और एक रेसिपी के साथ। Take care, bye.